Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज मैं आपको नए तरीके से फंदे डालना सिखाने वाली हूँ। ये देखिए, बहुत ही आसान है ये बनाने में और बहुत ही प्रीटी बनता है ये। आप इसको लेडीज प्रोजेक्ट, बच्चों की frock, skirt, shwal, muffler, poncho, इस पे आप इसको ट्राई कर सकते हो। ये देखिए, बहुत ही प्रीटी बनते हैं। छोटी छोटी नॉट आती है इसमें बीच में, ये देखिए छोटी यहाँ पर, और ये zig zag की शेप में ये बॉर्डर आता है, छोटे छोटे कुंदों की शेप में ये Design आता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। अगर आपको ये आ, आ, मेरी टेक्निक पसंद आएगी तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अब इस बॉर्डर की ओर। इसको बनाने के लिए देखिए, आपने पहले जिस तरह से आप फंदे डालते हो उस तरह से आपने फंदे डाल लेने हैं, और जितने आपको फंदे चाहिए उससे हाफ फंदे ही आपने डालने हैं। जैसे मान लीजिए आपको लगाने हैं चालीस फंदे, तो पहले आपने नॉर्मली बीस फंदे ही डालने हैं, बीस फंदे ही डालने हैं। फंदे आप देखिए किसी तरह से भी डाल सकते हो। आपको मैं एक दो टेक्निक यहाँ पर बता देती हूँ। देखिए, एक तरीका हमारा इस तरह से फंदे डालने का होता है, इस तरह से, इस तरह से आपने आधे फंदे डाल लेने हैं, इस तरह से आधे फंदे डालने हैं। और एक हम इस तरह से भी फंदे डालते हैं। एक तरीका हमारा ये होता है फंदे डालने का। तो इस तरह से आपने आधे फंदे डाल लेने हैं, जितने भी आपको रिक्वायरमेंट है उसे हाफ आपने डालने हैं।
तो यहाँ पर knitting.
देखिए मैंने डाले हैं यहाँ पर थर्टीन स्टिचेस, तेरह फंदे मैंने यहाँ पर डाले हैं। तो चलिए अब मैं इसको बनाना बताती हूँ आपको कि किस तरह से हम ये बनाएंगे। देखिए ध्यान से देखिएगा आप, सीधी तरफ है हमारी ये सीधी तरफ, तो पहली रो सीधी तरफ से एक रो ही में ही ये हमारा Design पड़ जाता है। तो देखिए ध्यान से देखिएगा, पहला फंदा हम यहाँ पर सीधा बनाएंगे यूं। अब उसके बाद देखिए अब हम सिलाई को नीचे से यूं ले जाएंगे, कोई भी फंदा नहीं पकड़ेंगे। यहाँ पर देखिए ध्यान से, यहाँ पर नीचे से हम सिलाई को यूं ले जाएंगे और यहाँ से एक धागे को यूं घुमाएंगे, सीधा फंदा बनाएंगे यहाँ पर और इसको ऐसे छोड़ देंगे। अब एक फंदा इसके साथ हम सीधा बनाएंगे, इस तरह से सीधा बनाएंगे और उसके बाद फिर से देखिए हम सिलाई को नीचे की तरफ से ले जाएंगे, नीचे की तरफ डालेंगे, कोई भी फंदा नहीं पकड़ेंगे। हमने ये नीचे से सिलाई घुमाते हुए सीधा फंदा बनाना है और आगे वाला फंदा सीधा बना लेंगे। और देखिए यही हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। एक फंदा सीधा बनाएंगे और सिलाई को नीचे से ले जाते हुए एक फंदा वहां से निकालेंगे यूं, और आगे वाला फंदा इसके साथ हम सीधा बनाएंगे। तो देखिए यही स्टेप हम बार बार रिपीट करेंगे पूरी रो में, लास्ट तक हमने यही करते जाना है। एक फंदा पहले सीधा बनाया, उसके बाद सिलाई को नीचे से यूं डाला, वहां से एक फंदा सीधा निकाला और फिर आगे वाला फंदा सीधा। और इसी तरह से देखिए आपने ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। अब देखिए मैंने यहाँ पर अपनी रो ये ऑलमोस्ट कंप्लीट कर ली है। लास्ट का फंदा मेरे पास बचा है, तो उसमें भी देखिए हम पहले सिलाई को नीचे से यूं डालेंगे, यहाँ से एक फंदा सीधा निकालेंगे यूं, और ये लास्ट का फंदा भी हम सीधा बना लेंगे। इस तरह से देखिए पहली रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब रो टू में आ जाइए रॉन्ग साइड से, तो रो टू रॉन्ग साइड से हम पूरी उल्टी ही बनाएंगे, पूरे फंदे हम यहाँ पर उल्टे बना लेंगे ये इस तरह से। अब देखिए रो टू मैंने रॉन्ग साइड से कंप्लीट कर ली है। यहाँ पर देखिए आपको कुंदे दिख रहे होंगे छोटे छोटे, ये देखिए। अब इसके बाद आप कुछ भी Design यहाँ पर बना सकते हो, जैसे भी आप बॉर्डर बनाना चाहते हो, चाहे तो एक फंदा सीधा एक उल्टा इस तरह से आप बॉर्डर बना सकते हो, या उल्टी उल्टी रो भी निकाल सकते हो। तो मैं थोड़ी सी रो आपको थोड़ा सा बॉर्डर यहाँ पर बना करके बता देती हूँ। मैं उल्टे उल्टी सारी ये तीन चार रो बनाती हूँ यहाँ पर, उसके बाद आपको ज्यादा क्लियर ये दिखेगा। तो मैं ये कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा बॉर्डर ये बना लिया है और देखिए आपको कुंदों की शेप में ये Design दिख रहा होगा बॉर्डर का। तो इस तरह से जब आप बनाते जाओगे तो आपका ये बॉर्डर इस तरह से उतना ही खिलेगा। देखिए ये भी मैंने उल्टी उल्टी डाली हुई है और ये एक फंदा सीधा एक उल्टा इस तरह से ये डाला हुआ है। तो आप जरूर ट्राई कीजिएगा इसको, देखिए बहुत ही प्यारा बनता है ये। और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट भी जरूर कीजिएगा। और चलिए पसंद आया हो तो इसी इस तरह से मैं आपको फंदे कैसे बंद करते हैं इसी की शेप में वो भी बताऊंगी, ताकि आप पूरा अपना cardigan इस तरह से बना सकें, गले पर भी इस तरह से बना सके, वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो फिलहाल वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।